हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का Free Indian Coaching में स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हो कि आप लोगों के pre board paper चल रहे हैं और मैं आपको रेगुलर सॉल्यूशन प्रोवाइड करा रहा हूं। काफ़ी मेहनत लगती है यार वीडियो बनाने में, तो कृपया करके सब्सक्राइब जरूर करते जाइएगा जिसने अभी तक नहीं किया है, और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। देखिए इस वीडियो में आपको जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी का एकदम परफेक्ट सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि एक स्टूडेंट ने सॉल्यूशन भेजा है, एकदम रिटर्न सॉल्यूशन है, ठीक है। उसे भी एक कॉपी, हार्ड कॉपी जो स्कूल में सबमिट करनी है उसी की पीडीएफ बनाकर उसने भेजा है, तो आपको अच्छे से लिख लेना है, मिला लेना है। अधिकतम अंक सत्तर अंक का है, तो आशा करते हैं आप लोगों को सत्तर में से सत्तर ही मिले कि यदि आप पेपर को अच्छे से करते हो। जिसमें आपको डाउट होता है वो आपको एक बार चेक कर लेना है, ठीक है। तो चलिए, आपका जीव विज्ञान का पेपर था, तो चलिए मैं आपको डायरेक्ट सॉल्यूशन दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखिए गाइस, ये रहा पूरा सॉल्यूशन जीव विज्ञान का। देखिए हार्ड कॉपी है, यानी कि जो स्कूल में सबमिट करनी है। एक स्टूडेंट ने ये सॉल्यूशन भेजा था, तो मैंने सोचा आप लोगों को बताया जाए। इस प्रकार आपको लिखना है। देखिए कितना परफेक्ट रूप से इस स्टूडेंट ने अपनी कॉपी में लिखा है, आप देख सकते हो। प्रश्न क्रमांक एक के उत्तर देखिए कितने बढ़िया तरीका से लिखा है, और आप भी जो जितना अच्छा लिख सको उतना अच्छा लिखना है। यहाँ पर लाइन इस प्रकार खींच लेना है आपको, ठीक है, तो और बेटर रहेगा। और थोड़ा सा आपको सेंटर में लिखना है, ठीक है, बीच में लिखना है आपको। इसने देखिए एक साइड लिखा है, लेकिन आपको क्या करना है, सेंटर में यहाँ पर लिखना है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक एक का उत्तर, फिर यहाँ से उत्तर लिखना है। तो देखिए इस प्रकार आपको सभी आंसर लिखना है। प्रश्न क्रमांक एक के आंसर है, ठीक है, आपको सभी आंसर देख लेना है। देखिए ये दिए गए हैं, सभी लिख लेना है। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर टू। तो देखिए यहाँ पर पहले तो ये सात बार लिख लीजिए। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर। देखिए इसने एक मिस्टेक की है, जो दो नीचे लिख दिए हैं उसको यहाँ पर लिखना चाहिए थे, ठीक है। तो आपको लेकिन अच्छे से लिखना है। प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर ये अलग से नीचे नहीं लिखना है आपको, रेगुलर यहाँ पर सामने लिख देना है प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर। इस प्रकार आपको करना है और यहाँ पर स्केल से लाइन भी खींचते जाना है। प्रश्न क्रमांक एक कंप्लीट हुआ तो इस प्रकार एक लाइन खींच देना है आपको, ठीक है। काफ़ी जांचने वाले पर अच्छा इफेक्ट पड़ता है यदि आप अच्छे से सजा कर कॉपी में लिखते हो तो, ठीक है। क्योंकि यार pre board paper है जो कि घर से हो रहे हैं, लेकिन घर से भले ही हो रहे हैं, अब आपको थोड़ी सी सिंसियरिटी दिखानी होगी तभी आपको पूरे में से पूरे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। आपको बलाए नहीं टालना है, ठीक है, अच्छे से लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू के आंसर यहाँ पर दिए हुए आप देख लीजिए और जल्दी से इनको भी नोट कीजिए। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, यानी कि प्रश्न क्रमांक तीन। तो प्रश्न क्रमांक तीन को भी आप अच्छे से कंप्लीट करें, आंसर दिए गए हैं, ठीक है। जितना बेटर हो सके उतना अच्छा आपको लिखना है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक चार देखिए, इसके बाद में एक शब्द में जो उत्तर होते हैं, तो प्रश्न क्रमांक चार के सभी आंसर हैं, आप देख सकते हो, ठीक है। तो सभी आंसर को लिखते जाइएगा तो बेटर रहेगा। आप अच्छे से अच्छा लिखने की कोशिश कीजिए, ठीक है, ताकि अच्छे मार्क्स मिलें।
ध्यान से देखिए, और भी सब्जेक्ट की वीडियो मैं बनाता जा रहा हूँ। आप Free Indian Coaching से जुड़े रहिए, कुछ वीडियो अपलोड हो चुके हैं तो आपको देख लेना है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी गई है, ठीक है। तो बस देखते रहिएगा। प्रश्न क्रमांक पाँच का उत्तर अलैगिंग और लैगिंग में अंतर दिए गए हैं, दो अंक का क्वेश्चन था, तो इस प्रकार आपको लिखना है। देखिए कितने बढ़िया तरीके से इसने लिखा है, ठीक है। तो इसी प्रकार आपको लिखना लिखना है। देखिए यहाँ पर रगीज भी खींची हुई है, यहाँ पर भी खींची हुई है, तालिका भी बनी हुई है, तो यहाँ से इसके दो मार्क्स अभी मिल जाएंगे, ठीक है। इस प्रकार आपको भी लिख देना है। प्रश्न क्रमांक छः का उत्तर स्वपरागण पर परागण में अंतर मैंने आपको बताया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी मैंने आपको बताया था। स्वपरागण पर परागण में आ गया है, दो अंक का क्वेश्चन है, इसी प्रकार आपको लिख लेना है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अभी तक लाइक नहीं किया है तो अब लाइक कर लीजिए। प्रश्न क्रमांक सात का उत्तर भी देख सकते हो आप, ठीक है। प्रश्न क्रमांक सात का उत्तर आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक आठ का उत्तर, तो इसे भी आप देख लीजिए जल्दी से, और वीडियो को रोक रोक कर आपको लिखना है, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है। इस प्रकार आपको लिखना है। इसके बाद आगे बढ़ते हुए प्रश्न क्रमांक नौ का उत्तर देख लेते हैं। तो ये रहा प्रश्न क्रमांक नौ का उत्तर, इसका आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है, या फिर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हो, बट डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, टेलीग्राम को ज्वाइन करना पड़ेगा। इसके पहले आपको लाइक करके शेयर जरूर करना पड़ेगा, ठीक है। यदि आप शेयर करते हो तभी आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पहले तो आप देखते जाइए, स्क्रीनशॉट लेते जाइए और लिखते जाइए, ठीक है। प्रश्न क्रमांक दस के बाद आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन, यानी कि प्रश्न क्रमांक ग्यारह, तो इसका आंसर भी दिया हुआ है, बस आप लिखते जाइए रेगुलर। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक बारह का अथवा, तो ध्यान रखना है, देखिए इस प्रकार आपको जमा कर लिखना है। प्रश्न क्रमांक बारह का अथवा का आंसर दिया हुआ है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक तेरह, तो प्रश्न क्रमांक तेरह में शुक्राणुजनन अंडाणुजनन में अंतर है, तो ध्यान से आपको अच्छे से ये क्वेश्चन करना है, ठीक है। तो चलिए इसको भी देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हुए अगला क्वेश्चन प्रश्न क्रमांक चौदह आता है, तो इस चौदहवें का अथवा का आंसर है ये, तो ठीक है, आपको ध्यान रखना है, प्रश्न क्रमांक चौदह का आंसर है, अथवा का है, तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। इसके बाद में यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, तो ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक पंद्रह, तो प्लीज़ आप वीडियो को रोक रोक कर लिखिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा, आप वीडियो को रोक रोक कर लिखिए, ठीक है। थोड़ा रोक लीजिए, फिर लिखिए, फिर आगे बढ़िए, ठीक है। या फिर आप स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हो, तो स्क्रीनशॉट लेकर भी लिख लीजिए, ठीक है। चलिए इसके बाद चौदहवां हो गया था, ठीक है। इसके बाद पंद्रहवां भी हो गया था, तो यहाँ पर देखिए पंद्रहवें का ये रहा बाकी का। इसके बाद में प्रश्न क्रमांक सोलह है, तो प्रश्न क्रमांक सोलह को भी अच्छे से लिखना है आपको, तो चलिए इसको भी लिख लीजिए, ठीक है। अच्छे से करना है इसको, जन्म दर, मृत्यु दर, मृत्यु दर, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर लिंग अनुपात निकाला गया है, तो इसे देख लीजिए ध्यान से। इसके बाद प्रश्न क्रमांक सत्रह आता है, ठीक है। तो इतना करने के बाद प्रश्न क्रमांक सत्रह है, तो इसे भी ध्यान से देखिए, डीएनए आरएनए में अंतर दिया हुआ है, इसे भी आप अच्छे से कंप्लीट कीजिए। देखिए अथवा का आंसर है डीएनए आरएनए में अंतर, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना है और लिख भी लेना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं।
ठीक है। तो देखिए प्रश्न क्रमांक 18 आ गया है, तो इसे भी आप अच्छे से कंप्लीट कीजिए, स्क्रीनशॉट ज़रूर लेते जाइएगा। इसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। प्री बोर्ड परीक्षा आपके लिए काफ़ी मायने रखती है, इसलिए आपको अच्छे से पेपर करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद देखिए लास्ट क्वेश्चन है, प्रश्न क्रमांक 19 है, जो कि पारिस्थितिक तंत्र पारिस्थितिक पैरामीटर है, यहाँ पर अथवा का आंसर है, तो अच्छे से इसको भी आपको लिखना पड़ेगा, तो अच्छे से लिखिए इसको। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए, लेकिन आपको शेयर ज़रूर करना है, तभी आप पीडीएफ, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो शेयर ज़रूर करें आप, हम आपकी मदद करते हैं तो आप हमारी मदद कीजिए, बस शेयर कीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इस प्रकार आपको करना है, ठीक है। तो ये था लास्ट क्वेश्चन का आंसर। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा, आपकी कुछ तो थोड़ी सी तो हेल्प हुई होगी, तो शेयर कर दीजिए। Thank you.